मेरे पास है 30,000 रूबिस में Motorola H40 और 33,000 रूबिस में Vivo V27 ए दोनों फोन लेकार बहुत सारे दोस्त कन्फियूज है क्योंकि दोनों फोन में कर्व डिस्प्ले है अगर आप ए वीडियो एंड तक देख लेते हो तो आपको बहुत अच्छी तरीके से आईडिया लग जाएगा कौन सा फोन आफके लिए बेस्ट होगा चलिए दोस्तों start comparison सुरुआत करता हो दोनों फोन की डिस्प्ले से देखवाई दोनों फोन में तो कर्व डिस्प्ले है लेकिन डिस्प्ले की साइज के तरब देखा जाए विवो का डिस्प्ले का साइज थोड़ा सा बड़ा रखा है 6.78 इंच FHD Plus AMOLED पैनल के साथ आ रहा है और इसमें 120 Hz का refresh rate है और मोटो में है 6.55 इंच FHD Plus PMOLED पैनल इसमें 144 Hz का refresh rate है दोनों फोन का डिस्प्ले के ब्रजल और निचे जो चेंग बहुत ही छोटा रखा है ब्राइडनेस भी आच्छा है आप दोनों फोन को अराम से आउटडूर पर यूच कर सकते हो दोनों फोन में अब यूटूब पर 4K में HDR content देख सकते हो कुछ भी problem नहीं आएगा जो color contrast detailing देखा है दे रहा है यहाँ पर आप देख लीजे मोटो में मुझे slightly color contrast बेटर लग रहा है क्योंकि इसमें है pure light panel और इसमें आप मुवी देखकर बहुत ही अच्छी तरीगे से enjoy कर पाओगे ऐसे भी आपको तो पता है मोटो में है बहुत ही powerful chipset Dimensity 8020 chipset जो कि 1 octa-core chipset 6 nm पर बना हुआ है Vivo में है Dimensity 7200 chipset जो कि 1 octa-core chipset AV chipset 6 nm पर बना हुआ है अगर आप normal user हो तो आप एक दोनों फोन से कोई भी एक फोन को choose कर सकते हो दोनों फोन जो है day to live यूज में hang नहीं करता है लेकिन अगर आप gamer हो तो आपको आँख बंद करके moto के साथ जाना चाहिए पहले से इस फोन में मिल रहा है 144Hz का refresh rate और इसमें पारफुल chipset होने की वज़े से जब gameplay मिलेगा यार बहुत ज़्यादा smooth है ऐसे भी दोनों फोन में अब BGM जैसा गेम 60 एपीस में खेल पाओगे जाइरो का performance भी अच्छा मिलता है लेकिन यार मोटो में एक major problem है जो फोने बहुत ज़्यादा heat करता है 45 degree easily cross कर लेता है भी वो का फोन इतना ज़्यादा heat नहीं करता है मेरे पास है दोनों फोन का base variant जिसका RAM स्टार्ट होता है 8GB RAM से LPDDR4X का RAM है यह Office 3.1 का storage type है RAM management दोनों फोन में लगबग से मिल जाता है ऐसे भी Moto का फोन आता है पीछे की तरफ dual camera setup के साथ लेकिने triple का का काम करता है क्योंकि दोस्तों इसका जो primary sensor है 50MP, 13MP जो altroid का का काम करता है और micro का भी काम करता है वीबो में है फीछे की तरफ triple camera setup primary जो sensor है 50MP, 8MP, altroid के लिए और 2MP है दोनों फोन में YSB है यह जो photo sample आप देख रहा है हो अब यह पर देख लिए जो color contrast detailing है वो वीबो की phone में कितना अच्छा देखा दे रहा है वीबो का phone को मना जाता है अच्छा camera phone, ऐसे भी इसका जो camera है मुझे मोटो से थोड़ा सा बहतरिन लगा है एक phone skin tone को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, detailing जो है वो बराबर मिल रहा है ऐसे भी फिबो में है 50 Megapixel का selfie camera, बोटो में है 32 Megapixel का selfie camera, देखो या skin tone में यहाँ पर बहुत जाता परक मिलेगा, भी वो का phone skin tone को बहुत ही अच्छी तरीके से present कर रहा है, उसके comparison में मोटो की तरफ देखा है skin tone को हलका सा rate कर देता है, दोनों phone dynamic range को अच्छी तरीके से manage कर लेता है, detailing भी मसत है, कुछ फोटो में जूम करकर दिखा रहा हूँ, आप यह पर देख लेजिए, detailing में कुछ भी problem नहीं आएगा, दोनों phone की back camera से आप 4K में वीडियो को record कर सकते हो, लेकिन यह जो video sample आप देख रहे हो, full HD 60 एपेस में record हुआ है, और इसका quality आप पर देख लेता है, और skin tone को और lighting भूजिसान को दुनों phone बहुत अच्छी तरीकर से manage कर लेता है, overall मुझे camera में वीडियो का phone सबसे अच्छा लगा है, आपको कौन सा phone अच्छा लगा है, आप मुझे comment में चूरू बता सकते हो, अभी तक मेरा समझाने का तरीका अगर आपको अच्छ जब UV light पढ़ता है, जो देखने में काफी प्यारा सा लगता है, ऐसे इस phone की पीछे की तरा matte finishing है, प्रैस्टेज ये fingerpin का नेसा नहीं आता है, camera का bomb भी इतना जादा बाहर नहीं हुआ है, इसका जो flash light है और ring light का effects देता है, जो देखने में काफी प्यारा सा लगता है, मोटो का design और build quality इतना बेकार की नहीं है, वोटो का जब frame है, वो aluminum का बना हुआ है, इसका बेटे से जिफोन है थोड़ा सा भारी फिल देता है, लेकिन इसका build quality बहुत जाथा solid है, मेरे पास जो color है, इसके पीछे की तरह polycarbonate back मिलता है, जिसमें matte finishing है, crashes या fingerpin का नेसा नहीं आता है दोनों फोन हाल पिलाल में Android 13 पर रान हो रहा है, अगर आपको अच्छा OS फोन लेना है, तो आप Moto के तरब देख सकते हो, क्योंकि इसमें ads free OS है, bugs free OS है, इस फोन को ज़्यादा secure करने के लिए Moto secure एक application मिलता है, इस application के ज़री है, आप कोई भी application को dual करके यूज कर सकते हो, जै फोन है, Moto में है 14 bands 5G, भीबो में है 6 bands 5G, दोनों फोन में अब SD card को यूज नहीं कर पाओगे, लेकिन अब Moto में एक physical SIM और E-SIM card को यूज कर सकते हो, भीबो में अब दो physical SIM को यूज कर सकते हो, दोनों फोन में dual mic है, noise को बहुत ही अच्छी तरीके से canceling कर लेता है, हैफ्टी फीडबेक के मामले में मुझे Moto का phone सबसे अच्छा लगाए, ऐसे भी Moto में है dual studio speaker with Dolby AdWords का support, भीबो में है single speaker, तो speaker के मामले में winner रहा चापाए Moto का phone, बैटरी के तरब देखा जाए, Moto में है 4400 एमिज की बैटरी, इन बोक्स आता है 68W की adapter के साथ, इसमें 50W का wireless charging का support भी है, इन बोक्स आता है 66W की adapter के साथ, इसमें wireless charging नहीं है, बैटरी बैकाप और charging टाइम में दोनों फोन में इतना जबा अंतर नहीं मिलता है, मैं तो कहूंगा बैटरी के मामले में Moto के तरब देख सकते हो, क्योंकि इसमें wireless charging का features जो है, चलिए दोस्तों, अब सिधी सी बात करते ह इसमें कौनसा फोन आपके लिए बेस्ट होगा और कौनसा फोन आपको लेना चाहिए, दोस्तों दोनों फोन की price के भीज में 3000 गुपेस का difference है, आपको अच्छी तरीके से decide करना होगा, कौनसा फोन आपके लिए बेस्ट होगा है, देखो एं Moto की फोन में आपको तीन बहुत बड़ा कमिया मिलेगा, पहला जो कमिया है दोस्तों इसमें hitting issue बहुत जादा मिल जाता है, दुसरा जो कमिया है इसकी camera में, जो फोन है skin tone को इसने अच्छी तरीके से manage नहीं कर पाता है, और तिसरा जो कमिया है इसकी battery backup लेका और भीबो का battery backup स्लाइटी बेटर मिलेगा, Moto की कमिया की comparison में देखा जाए भीबो में आपको 2 कमिया मिलता है, पहला जो कमिया है दोस्तों इसका OS में, furnace with starting के साथ आता है, इसमें थोड़ा बहुत airs आता है, दुसरा जो कमिया है दुस्तों इस speaker पहें, जो phone आता है, दोनों क्या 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 अंतर है, सब कुछ मैंने आ दिया अब आपकी price के हिसाब से अच्छी तरीके से decide कर सकते हो कौन सा फोन बेस्ट हो रहा है अब मुझे comment भी बता दीजिए मुझे भी पता चलेगा आपके हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट हो रहा है दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है मेरा समझाने के तरीका अगर आपको अच्छा लगाए तो एक लाइक कर दीजिए चैनल को क्या लीजिए सब्सक्काइब अगर आपने आभी तक Realme 11 Pro का रिव्यू वीडियो नहीं देखा तो आभी पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो